नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। दोस्तों, इस समय मेरे सामने एक सुंदर सी मेल हथेली, आप पुरुष जातक हैं और आपकी जो रियल हथेली है वो मेरे सामने विवेचना के लिए आई हुई है। हाँ, ये बात भी है कि इस हथेली की विवेचना में दो तीन साल पहले भी कर चुका हूँ। उन्होंने फिर से मुझे अपनी हथेली की विवेचना के लिए पुनः भेजा है। और ये बात तो जरूर है कि देखिएगा, जैसे जन्म कुंडली में वर्षफल लगता है ना, चीजें बदलती है ना, वैसे हथेली में भी जो है चीजें बदलती हैं। ग्रह अपने अलग-अलग स्थिति में गोचर में पहुँचते हैं और रेखाओं में भी कहीं ना कहीं परिवर्तन होता है। कितना हुआ है ये देखेंगे। सबसे पहले देखिएगा हथेली की जो आकृति है, पुनः कहूंगा वो आयताकार है। निश्चित रूप से हथेलियों की आकृति के हिसाब से जो प्रकार होती है उसमें उच्च कोटि की हथेली है और जिसके कारण जो जिज्ञासु वाला व्यक्तित्व है वो आपके अंदर भरा पड़ा है। जो एनालिटिकल स्वभाव वाला व्यक्तित्व है वो आपके अंदर भरा पड़ा है और दार्शनिक किस्म का व्यक्तित्व भी आपके अंदर है, इस हथेली की आकृति के कारण है। लेकिन आपकी हथेली में सबसे बड़ी एक चीज है, आपकी हथेली में अगर देखेंगे तो जो उंगलियाँ हैं, जो फिंगर है, उनके नीचे के भाग में पूरी आर पार चीजें दिखाई दे रही है पूरी तरह से। तो इसका मतलब ये है कि जब भी हथेली में इस प्रकार की चीजें होती हैं, ऐसे लोगों के पास धन नहीं टिकता है। चाहे कितना भी पैसा आ जाए, संचय नहीं हो पाता है जिस प्रकार से होना चाहिए था। खर्चीला स्वभाव बढ़ जाता है, अनायास खर्चे ज्यादा आ जाते हैं और बुढ़ापे में भी जब यहाँ पे आर पार दिखने बैठ जाए तो धन के मामले में संघर्ष की स्थिति झेलनी पड़ती है। और खास करके ये वाला भाग अगर इस प्रकार से हो तो 56 ईयर तक का जो मामला होता है उसमें कहीं ना कहीं व्यक्ति के जीवन में संघर्ष को दिखाता है, धन हानि को दिखाता है। ऐसे लोगों को अपने जीवन काल में बिजनेस नहीं करना चाहिए या बड़ा सोच समझ कर करना चाहिए। ऐसे लोगों की हथेली में बिजनेस में नुकसान को दिखाता है।
और बहुत ज़रूरी हो, आपके पास कोई रास्ता ना हो, तो अगर आप व्यापार ही करना चाहते हैं तो पार्टनरशिप में ऐसे लोगों को व्यापार नहीं करना चाहिए। और खूब मेहनत के बाद ही ऐसे लोगों के पास धन आता है, ठीक है ना। पहले तो बयालीसवें वर्ष की आयु से चीज़ें ठीक होने बैठ जाती हैं, लेकिन अगर 42 ईयर से चीज़ें ठीक ना होने बैठे तो छप्पन वर्ष की आयु के बाद चीज़ें नॉर्मल होने बैठ जाती हैं, ठीक होने बैठ जाती हैं। लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ती है, शुक्र के कारण कहीं ना कहीं जो है पीठ का दर्द है, घुटने का दर्द है, कमर की प्रॉब्लम है, जिसे साठिका की प्रॉब्लम कहते हैं ना, वो प्रॉब्लम भी बढ़ जाती है। ऐसे लोगों को नियमित रूप से योगा है, प्राणायाम है, सूर्य क्रिया है, दिव्य योग ध्यान क्रिया है, ये जरूर करनी चाहिए। इससे ऐसे चीज़ों में राहत मिलती है और कहीं ना कहीं चीज़ें बेहतर होती हैं। आपका पहला सवाल है, आप लिखते हैं, अभी तक किसी भी क्षेत्र में मेरी प्रोग्रेस नहीं हो पाई है, क्या एमएलए, एमपी, मंत्री, किसी राज्य का गवर्नर के योग हैं? पहले इसको ले लेते हैं। किसी भी क्षेत्र में प्रोग्रेस का ना हो पाना क्या बताता है? ये बताता है कि देखिएगा आपका जो ये वाला पोर्शन है, ये वाला पोर्शन है, ये बिल्कुल डाउन स्थिति में है, बहुत ज़्यादा डाउन स्थिति में, और ये कहीं ना कहीं सूर्य का प्रभाव आपके जीवन पर दिखाई दे रहा है। माने सूर्य पूरी तरह से ऊर्जा प्रोवाइड नहीं कर रहा है। और जब सूर्य आपकी हथेली में इस प्रकार से होता है, ये प्रैक्टिकल रूप में परिणाम देता है। चाहे आप हस्तरेखा को मानते हैं, नहीं मानते हैं, कुंडली को मानते हैं, नहीं मानते हैं, वो आपकी चिंता है, वो हथेली की या कुंडली की चिंता नहीं है, लेकिन ये परिणाम प्रैक्टिकल देते हैं। जब ऐसा हो तो व्यक्ति निश्चित रूप से किसी भी क्षेत्र में उन्नति नहीं कर पाता है, प्रोग्रेस नहीं कर पाता है। व्यक्ति के द्वारा जो प्रयास किए जा रहे होते हैं, उन प्रयासों में पूरी तरह से व्यक्ति सफल नहीं हो पाता है। ऐसी स्थिति में जो आप मेहनत करते हैं, जो आप परिश्रम करते हैं, उसका जो पूरा श्रेय है, जो पूरा क्रेडिट है, वो आपको नहीं मिल पाता है। ऐसी स्थिति अगर सूर्य की हो तो कहीं ना कहीं ऐसी स्थिति में जो आपके अंदर क्वालिटी होती है, जो आपके अंदर योग्यता होती है, उस तरह से चीज़ें उभर कर नहीं आती हैं, निखर के नहीं आ पाती हैं। ऐसे में अगर आप व्यापार की तरफ जाते हैं तो व्यापार में न वो विस्तार मिलता है, न वो फैलाव मिलता है, न वो नाम मिलता है, न वो यश की प्राप्ति होती है, न वो व्यक्ति ब्रांड बनकर उभरता है जिसके लिए उसने सारा कुछ दांव पे लगा के व्यापार में गया था। ऐसी स्थिति में अगर व्यक्ति निश्चित रूप से अगर नौकरी भी करता है तो नौकरी में वो वास्तविक ग्रोथ उसको नहीं मिल पाती है जिसके लिए उसने अपने आप को खपा लिया हो। और एक सहजता से, एक सरलता से ऐसे व्यक्ति को जीवन में रास्ता नहीं मिल पाता है। और उसका कारण क्या है? इसका कारण आपके अंदर ही छिपा हुआ होता है। इसका मुख्य कारण है आपका रूटीन, आपकी दिनचर्या। कहीं ना कहीं आप अपनी दिनचर्या को मेंटेन नहीं रखते हैं, मैनेज नहीं रखते हैं। और दिनचर्या के लंबे समय से बिना मैनेज के होना, बिना मेंटेन के होना, ये दिखाता है कि आपका जो अंदरूनी सूर्य है वो प्रॉपर ऊर्जा प्रोवाइड नहीं कर रहा है और आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो इस प्रकृति में मौजूद भगवान सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में नहीं है, जिसके कारण इसका प्रभाव आपके जीवन के तमाम आयामों पे पड़ रहा है। कहीं ना कहीं आपका जो शारीरिक स्वास्थ्य है, आपकी जीवन की जो वास्तविक खुशहाली है, आपके जीवन में जो उत्साह होना चाहिए था वो उत्साह है, आपकी जीवन की जो ऊर्जा होनी चाहिए थी वो ऊर्जा विघटित रूप में है। मानी इन चीजों की आपको चिंता करनी पड़ रही है, ये चीजें आपके साथ नहीं है। ऐसे लोगों को प्रॉपर तरीके से जीवन में दिव्य सूर्य क्रिया जरूर करनी चाहिए, लेकिन उसका एक नियम होना चाहिए। ये ऐसा नहीं कि आप आठ बजे कर रहे हैं, दस बजे कर रहे हैं, यार क्रिया ही तो करनी है, नहीं, उसका एक समय होता है कि एक प्रैक्टिकल टाइम में जो चीज़ें होती हैं ना, प्रैक्टिकल रूप से करते हैं, एक निश्चित समय होता है। अगर आप विधिवत तरीके से, मन से और एकाग्रता से और ठान लें कि ये दिव्य सूर्य क्रिया करनी है, अगर आप तीन से चार महीने तक इस दिव्य सूर्य क्रिया को प्रॉपर तरीके से करते हैं जिस विधि से दे रहा हूं, तो धीरे धीरे निश्चित रूप से आपके जो शारीरिक चक्र हैं, आपके शरीर के जो शारीरिक चक्र हैं, वो इस प्रकृति में मौजूद भगवान सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में होंगे ही होंगे। और उसका प्रभाव भी आपके जीवन के तमाम आयामों पे पड़ेगा। जहां आपकी शारीरिक सेहत बेहद अच्छी होने लगेगी, वहीं आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट होगा और आपका जीवन निश्चित ही सहजता से चलेगा। फिर चाहे शारीरिक स्वास्थ्य हो, जीवन की खुशहाली हो, उत्साह हो, जीवन की ऊर्जा हो, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं कर, करनी पड़ेगी। ये चीज़ें हमेशा आपके साथ रहेंगी। देखिएगा, यही हर सूर्य क्रिया की बुनियाद है, जिसकी प्रकृति भौतिक है, जिसमें आप प्रकृति के चक्रों के साथ तालमेल बना पाएं। देखिएगा, आपका जो अस्तित्व होता है या व्यक्ति का जो अस्तित्व होता है, वो प्रकृति में मौजूद चक्रों से मुक्त नहीं होता है। सूर्य क्रिया का मतलब है अपने भीतरी सूर्य को जागृत करना, क्योंकि हम सभी के अंदर भी एक सूर्य है, वरना हम लोग शरीर का तापमान कायम नहीं रख पाते। ये प्रैक्टिकल चीजें हैं। अब इसके कारण जो है आप किसी भी क्षेत्र में प्रोग्रेस नहीं कर पा रहे हैं। अब आपने आगे क्या लिखा है, एमएलए, एमपी, मंत्री किसी राज्य का गवर्नर के योग है। देखिएगा, ये सब राजनीति का क्षेत्र है, सरकार का क्षेत्र है, और इन क्षेत्रों में सफलता पाने के लिए हमारी हथेली में चार ग्रहों का, चार प्लेनेट का जो पुष्ट और सुंदर होना, बलवान होना बहुत जरूरी होता है। उसमें सबसे पहला होता है आपका निम्न मंगल और आपका उच्च मंगल, ठीक है, जो हमारे जीवन में पराक्रम को दिखाता है, हमारे एनर्जेटिक स्वभाव को दिखाता है, हमारे भोजन पचाने की ताकत को दिखाता है, ठीक, और राजनीति में सफल होने की प्रबलता को बढ़ाता है। यहाँ पे आपका निम्न मंगल कमजोर है, तो पहला ग्रह राजनीति के लिए बहुत अच्छा नहीं माना गया है। भले ही दूसरा ग्रह जो उच्च मंगल है वो थोड़ा ठीक है, इससे पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव भी रहेगा, ये निश्चित है। लेकिन निम्न मंगल आपका अभी बहुत अच्छा नहीं दिखाई दे रहा है। इसमें आप देखेंगे यहाँ पे गड्ढा है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा उभर गया है और यहाँ पे रेखाएं इसको काट रही हैं। जब ये गड्ढा होता है तो पेट से संबंधित परेशानियां बढ़ती हैं, खास करके जब चंद्रमा भी बहुत ज़्यादा अनबैलेंस हो तो आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसमें परेशानियां आती हैं।
और उसके कारण चीजें मानी स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता है। ये कभी कभार नेत्र रोग भी देता है, जो शारीरिक ताकत है उसको कम करता है। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है शरीर के जो जोड़ हैं वो ठीक से काम नहीं करते हैं और धीरे धीरे जब ज़्यादा उम्र बढ़ती है तो शरीर में कंपन की समस्या देता है। इसका प्रभाव बहुत ज़्यादा अगर पड़ गया तो ये उक्त रक्तचाप जिसे कहते हैं ब्लड प्रेशर, उसकी भी संभावना को दिखाता है, ठीक है ना। तो इसको ठीक करने के लिए दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूं, उसमें मंगल का उपाय दे रहा हूं, जरूर करें, आपको अच्छा लाभ होगा, ठीक है ना। अब दूसरा ग्रह होता है आपका जो है बृहस्पति। बृहस्पति आपका अभी सामान्य है, मानी बहुत ज़्यादा कमजोर नहीं है, बहुत ज़्यादा भी पुष्ट नहीं है। हाँ, इसमें इस प्रकार का जो है एक चतुष्कोण बन रहा है, इसका मतलब है कुशल प्रशासक के गुण आपके अंदर है। अगर बृहस्पति आपका और सूर्य आपका अच्छी स्थिति में आ जाए तो निश्चित रूप से, और चंद्रमा आपकी अच्छी स्थिति में आ जाए तो निश्चित रूप से ये आपको या तो पदोन्नति देगा या राजनीति के क्षेत्र में अच्छी स्टेबिलिटी देगा, आपको सफल बनाएगा। लेकिन अभी ये योग नहीं दिखाई दे रहे हैं बृहस्पति की तरफ से भी। तीसरा ग्रह होता है आपका सूर्य, जिसको सरकार का कारक माना गया है। ये मैंने पहले बता लिया है, आपका सूर्य बहुत कमजोर है और साथ साथ में ये क्षेत्र भी, बुध का क्षेत्र भी कमजोर दिखाई दे रहा है। हरी सब्जी है, हरे फल है, हरी दालें हैं, इसका सेवन ज़्यादा से ज़्यादा करें तो चीज़ें आपके पक्ष में आनी शुरू हो जाएंगी। चौथा होता है आपका चंद्रमा, बहुत पूरी तरह से अनबैलेंस है, तो न तो अभी एमएलए, एमपी, मंत्री किसी राज्य के गवर्नर के योग नहीं बन रहे हैं, ये आपकी हथेली स्पष्ट तरीके से कह रही है। अब आप कह रहे हैं, आगे लिख रहे हैं, क्या बिजनेस करूं जिसमें सर्वाधिक सफल हो पाऊं। देखिएगा, मैंने इसको देख करके आपको बहुत पहले कह दिया है कि आपके जीवन में बिजनेस के अभी योग नहीं है। हाँ, छप्पन वर्ष के बाद मानी सत्तावनवें वर्ष से चीज़ें बेहतरीन स्थिति में आ रही हैं। हो सकता है उसके बाद योग बन जाए तो कह नहीं सकते हैं, लेकिन अभी बिजनेस के योग नहीं है। मेरा अंत समय कैसे बीतेगा, अगर हम इसके हिसाब से देखें तो आर्थिक तंगी दिखाई दे रही है, आर्थिक रूप से संघर्ष दिखाई दे रहा है। इसका मैं उपाय दूंगा, जरूर करेगा, ये संघर्ष नहीं रहेगा। अगर इसके हिसाब से देखूं तो 57 से चीजें बेहतरीन स्थिति में आ रही है, तो शुक्र का अगर बेहतरीन प्रभाव पड़े तो निश्चित रूप से आपका बुढ़ापा ठीक रहेगा।
अब आगे लिखते हैं आप, क्या नौकरी में मेरी पदोन्नति होगी? देखिएगा, अभी हल्की संभावनाएँ बृहस्पति की तरफ से दिखाई दे रही है नौकरी के मामले में, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर भी शनि जो है थोड़ा कमजोर पड़ रहा है, तो इसमें बढ़ोतरी हो जाए। इसमें एक छोटा सा उपाय मैं दे दूँगा जो बिल्कुल छोटा है, जिसको आप वैसे भी कर सकते हैं, तो निश्चित ही थोड़ा सा आपको समय जरूर लगेगा लेकिन फल मिलेगा। अब आप लिखते हैं, मेरी आंतों लीवर में परेशानी है, आते लीवर थोड़ा सा ठीक नहीं है, जिससे भोजन ठीक से नहीं पचता और शरीर कमजोर है। देखिएगा, इसका ज़्यादातर कारण है आपका चंद्रमा और आपका निम्न मंगल और आपका सूर्य। इन तीन ग्रहों की वजह से जो कहीं ना कहीं निस्तेज की अवस्था से हल्के रूप में उभर रहे हैं, ये अच्छी बात है। लेकिन जब चंद्रमा इस प्रकार से होता है, उसका साथ मंगल देता है, सूर्य देता है, तो ऐसी स्थिति में व्यक्ति का मन गड़बड़ रहता है। कई बार व्यक्ति को मानसिक परेशानियाँ ग्रसित करती हैं और खास करके जब इसमें ये स्थिति हो तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा भावुक होता है। और कभी-कभी ऐसी स्थिति आती है कि बात-बात पर आंख से आंसू बह जाते हैं या व्यक्ति इमोशनली परेशान हो जाता है। चंद्रमा कमजोर हो, उसका साथ जो है ये भी दे रहा हो, सूर्य भी दे रहा हो, तो व्यक्ति का मन अच्छा नहीं रहता है। माने काम यहाँ कर रहा है, मन कहीं और दौड़ रहा है। कभी-कभी उच्चाट होता है, कभी-कभी मन जो है खराब सा रहता है, जी नहीं ठीक रहता है, कामों में मन नहीं लगता है, ठीक है ना, व्याकुल हो जाता है। ऐसी स्थितियाँ ये देता है। और देखिएगा, हमारे मन से जुड़ा हुआ होता है सीधा हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम, इसलिए मन सही नहीं होगा तो पेट भी कहीं ना कहीं सही नहीं होगा। इसका छोटा सा उपाय है, प्रैक्टिकल रूप में करिएगा, लाभ होगा। और जब भी आपका चंद्रमा नेगेटिव हो, चंद्रमा के नेगेटिव हो जाने पर माँ का सुख भी व्यक्ति को प्राप्त नहीं होता है। और चंद्रमा अगर खराब हो तो कई बार नींद आने में भी दिक्कतें आती हैं। छोटे-छोटे उपाय दे रहा हूँ, निश्चित ही आपको फायदा होगा और चीज़ें बेहतरीन स्थिति में आनी शुरू होंगी। ये है, लेकिन करना पड़ेगा। ये आपके सवाल थे और मैंने एक-एक चीज़ को देख करके आपको उत्तर दिया है।
कुछ अन्य चीज़ों को देख लेते हैं, आपकी हथेली आगे कुछ और क्या कह रही है। यहाँ पे देखेंगे तो ये जो आपका बृहस्पति का क्षेत्र है, इस क्षेत्र से उंगली का जो झुकाव है ये मिडिल फिंगर की तरफ दिखाई दे रही है। तो निश्चित ही आपके अंदर धार्मिक भावनाएँ बहुत अच्छी हैं, ईश्वर में विश्वास बना हुआ है, अपने आराध्य के प्रति समर्पण की भावना भी है। जीवन में कैसी भी परिस्थिति रहेगी लेकिन ईश्वर से विश्वास नहीं उठेगा, चरमाया चरमराएगा नहीं, और आपके जीवन में जो दयालुता है वो बनी रहेगी। जो क्रूरता है, निष्ठुरता है, ये चीज़ें ज़्यादा आपको प्रभावित नहीं करेंगी, ये बता रहा है। ये यहाँ से ठीक है लेकिन हल्के रूप में झुका हुआ है। कुछ ज़्यादा मेहनत और परिश्रम करने पर ही आपको चीज़ों में सफलता की प्राप्ति होती है। ये उंगली पूरी तरह से झुकी हुई है, इस उंगली की तरफ, सूर्य की उंगली। निश्चित रूप से आपके अंदर यश पाने की बहुत ज़्यादा इच्छा है, मान सम्मान प्रतिष्ठा पाने की बहुत ज़्यादा इच्छा है। आपके कार्यों में विस्तार हो जाए, उसका फैलाव हो जाए, आपका नाम और यश हो जाए, ये इच्छाएँ प्रबल रूप से आपके अंदर हैं और ये जीवन के अंतिम क्षण तक बनी रहेंगी। ये आपकी हथेली का ये झुकाव बताता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पे अगर देखेंगे तो ये इससे हल्की बड़ी है और मिडिल फिंगर से छोटी है। आपके अंदर हल्के रूप में रिस्क लेने की ताकत है, चीज़ों में जोखिम उठाने की ताकत है और इसमें कहीं कोई अगर नुकसान भी हो जाए तो गिर कर पुनः उठने की ताकत भी है, जिसे हिम्मती स्वभाव कहते हैं। ये चीज़ें आपके अंदर सूर्य की तरफ से पॉजिटिव है, चीज़ें अच्छी हैं। ऐसा व्यक्ति अपने जीवन काल में सफल भी होता है, ये चीज़ है। यहाँ पे कहीं ना कहीं इसका हल्का झुकाव है इस तरफ, तो धन कमाने की जो ललक है आपके अंदर जबरदस्त रहेगी। यहाँ पे देखेंगे तो ये इसके पहले पौरवे तक नहीं पहुँच पा रहा है, यहाँ तक नाखून बढ़ाएँ तो निश्चित ही इसका लाभ आपको जरूर होगा, ये दिखाई दे रहा है। एक चीज और देखेगा, सभी उंगलियों का जो झुकाव यहाँ पे हल्के रूप में दिखाई दे रहा है, ये कहीं ना कहीं मिडिल फिंगर की तरफ दिख रहा है। और देखिएगा, जब भी आपकी उंगलियों का झुकाव मिडिल फिंगर की तरफ होता है और आपकी हथेली में हो या ज़्यादातर जन्म कुंडली में हो, शनि साढ़े साती में हो, ढैया में हो या बकरी अवस्था में हो, तो उस समय इसका जो प्रभाव है कहीं ना कहीं आपके जीवन में प्रैक्टिकल रूप में पड़ता है। ऐसे में आप कई बार दुखी से हो जाते हैं, कई बार सब कुछ होते हुए भी खुशियों में कमी देखने को मिलती है। ये इनका झुकाव बता रहा है।
एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी हुई है और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी है। थोड़ा ईगो प्रॉब्लम भी आपके अंदर बना रहेगा। उसके साथ साथ देखें तो राजनीति की महत्वाकांक्षा भी आपके अंदर जबरदस्त रूप में बनी रहेगी, ये स्पष्ट दिखाई दे रहा है। सूर्य की सॉरी हृदय रेखा को देखें तो यहाँ पे ये बृहस्पति और शनि के बीच में देख रही है और इस लकीर पे देवगुरु बृहस्पति का और शनि का सीधा सीधा प्रभाव पड़ रहा है, बलाबल आ रहा है। एक तो भावुकता आपके अंदर बनी रहेगी, ऐसा व्यक्ति भावुक होता है अपने जीवन काल में, लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ती है वैसे वैसे व्यक्ति की महत्वाकांक्षाएं बढ़ जाती हैं। ऐसा व्यक्ति अपने जीवन काल में कभी कभार बहुत बड़े महत्वाकांक्षी होते हैं। ऐसे लोगों की सोच बहुत आगे बढ़ने की होती है और जब इस पे गुरु का सीधा प्रभाव पड़े तो ऐसे लोगों की इच्छा भी एक टॉप लेवल तक पहुंचने की होती है। वहीं शनि का प्रभाव पड़ जाए, जैसे आपकी हथेली में पड़ रहा है, तो आगे बढ़ने के लिए व्यक्ति एन केन प्रकारेण जो भी उससे हो जाए ऐसा व्यक्ति करता है। और यही चीजें आपकी हृदय की लकीर यहाँ पे दिखाई दे रही है, देख करके बताती हुई नजर आ रही है। मस्तिष्क की रेखा क्रिएटिविटी को दिखा रही है कि व्यक्ति क्रिएटिव है। साथ साथ में ये आपकी बौद्धिक स्तर को दिखा रही है कि व्यक्ति का बौद्धिक स्तर बहुत अच्छा है, लेकिन कल्पनाएं भी व्यक्ति बहुत ज्यादा करता है। जीवन की रेखा इस प्रकार से बनी हुई है, ठीक है ना। जब ये पूरी तरह से ऐसा नहीं घूमता है तो जीवन में जो प्रोग्रेस का मामला होता है थोड़ा सामान्य रहता है, लेकिन धीरे-धीरे परिवार के प्रति समर्पण की भावना भी स्पष्ट रूप में दिखाई दे रही है और आगे चलकर इसका लाभ भी होगा, ये भी बता रही है। अब देखिएगा इस प्रकार से, इस प्रकार से दो रेखाएं उभर कर आ रही हैं मंगल की। अब देखिएगा अगर इस मंगल के साथ जो मैंने चार ग्रह गिनाए हैं, ये दो रेखाओं के साथ अगर चार ग्रह आपके मजबूत होते तो दो चीजें बहुत अच्छी घटित होती हैं। एक तो ऐसे जातकों को मकान का सुख मिलता ही मिलता है, मकान ऐसे लोगों का जरूर बनता है, और चाहे प्रॉपर्टी हो, चाहे सरकारी नौकरी हो, बिल्डिंग हो, होटल हो, ऐसे में ये लोग सफल होते हैं अगर इन क्षेत्रों में कहीं ना कहीं काम कर रहे हैं। यदि राजनीति में भी ऐसे लोग जाना चाहें या काम करना चाहें तो चारों ग्रह के मजबूत स्थिति में होने पे इन लोगों को बड़ी सफलता मिलती है। इन सभी चीजों को ये फायदे में दिखाता है।
ऐसे लोगों को घर का सुख मिलता ही है और जो लोग राजनीति में हैं उनको इनका फायदा जरूर मिलता है। ठीक, एक चीज बहुत अच्छी है, आप भाग्यशाली जरूर हैं। कहीं ना कहीं अगर अन्य चीजों को ठीक कर लें आप, तो कहीं ना कहीं आपका काम रुकेगा नहीं, कहीं ना कहीं से व्यवस्थाएँ हो जाएँगी, आपका काम चल जाएगा। लेकिन जैसे जैसे इस रेखा का प्रभाव पड़ेगा और चीजें अच्छी होंगी, लेकिन संतान को लेकर थोड़ा परेशान रह सकते हैं। कारण कुछ भी हो, माने जैसा आपने यहाँ सब कुछ जो है व्यवस्थाएँ बना ली, घर बना लिया, बिजनेस कर लिया, लड़के को पढ़ा लिखा के विदेश भेज दिया और पता चल रहा लड़का विदेश में सेटल हो गया और आप बुढ़ापे में ज़्यादातर यही हैं, आपको पूरी तरह से जो उसका चरम सुख का भोग था वो नहीं मिल पाया और थोड़ी चिंताएँ कहीं ना कहीं उस दौर से उठने बैठ गई। ये इन चीज़ों को भी दिखाता है। वैसे ये रेखाएँ बहुत शुभ मानी जाती हैं और वास्तव में ये रेखाएँ बड़ी शुभ हैं। आपको अन्य ग्रहों को ठीक करना चाहिए, इन रेखाओं का प्रभाव निश्चित ही आपके जीवन पर पड़ेगा। यहाँ पे अगर देखें हम करियर और धन की रेखा, ये धीरे धीरे अपनी अच्छी स्थिति में आ रही है और जैसा शुक्र अपना समय बता रहा है कि 57 से चीजें बेहतरीन है। मुझे लगता है जिस प्रकार से ये रेखा, ये करियर और धन की रेखा बन रही है, सत्तावनवें वर्ष से आपको ये व्यापार निश्चित दिलानी, दिलाएगी, ऐसी प्रबल संभावनाएँ दिखाई दे रही है। अगर ये स्पष्ट हो गई और ग्रह की स्थिति भी बदल गई तो यकीन मानिएगा सत्तावनवें वर्ष की आयु में, आयु से बहुत अच्छा समय आपका आने वाला है। ये इन चीजों को बता रही है। तो यहाँ पे स्थितियाँ बेहतरीन स्थिति में आ रही है। एक रेखा यहाँ से जा रही है, ये भी धीरे धीरे प्रबल स्थिति में आ रही है। ये रेखा है बुध की रेखा, मानी आयु बहुत अच्छी रहने वाली है, आयु को बढ़ाने वाली रेखा ये कहलाती है। आपको जीवन में सफलता निश्चित मिलेगी ये बता रही है। और कहीं ना कहीं ये दोनों रेखाएँ अपने स्थिति में आ गई तो यकीन मानिएगा व्यवसाय करेंगे भी तो तरक्की को दिखा रही है। बोलने के ढंग के कारण भी आप अपने जीवन काल में धन कमा सकते हैं, ये स्थिति बढ़ रही है। लेकिन अगर चंद्रमा इसी प्रकार से थोड़ा भी खराब रहा और ये रेखा प्रबल हो गई तो पेट से संबंधित परेशानी हमेशा बनी रहेगी, इसका भी ये कारण दिखाई दे रहा है। यहां से ये इस प्रकार से एक मनी ट्रायंगल बना रहा है। तो अगर ये मनी ट्रायंगल स्पष्ट बन गया और कहीं ना कहीं ये दोनों रेखाएँ भी स्पष्ट रूप में उभर गईं, तो इन क्षेत्रों का बुढ़ापे में प्रभाव नहीं पड़ेगा। मनी मैनेजमेंट की ताकत बहुत बढ़ जाएगी और कहीं ना कहीं आप अपने खर्चों पे रोक लगा लेंगे। यहाँ से अगर हम देखते हैं तो एक रेखा इस प्रकार से यहाँ पे जा रही है और यहाँ पे भी कहीं ना कहीं ट्रायंगल और क्या बना रहा है, मनी बुढ़ापे में धन के मामले में संघर्ष खत्म होने वाला है। यहाँ पे कहीं ना कहीं मैं एक उपाय दे रहा हूँ, उसको जरूर करें तो इन चीजों का प्रभाव बढ़ जाएगा, आप कहीं ना कहीं सफलता की प्राप्ति करेंगे। विदेशों से भी धन ऐसे लोगों के पास आता है, लेकिन जब इस प्रकार की रेखाएँ इसको काट ले, इस प्रकार की ऐसे लोगों को थोड़ा सा जो है दोस्ताना से बचना चाहिए। माने कैसे दोस्ताना से? अगर पीने खाने वाले हैं तो सबके साथ बैठकर पीना खाना छोड़ना होगा। कहीं ना कहीं व्याघात ऐसे लोगों के अंदर होता है, ये लोग जो है कुंठा के शिकार हो जाते हैं। यहाँ पे हमने सभी चीजें देख ली हैं। ये शुक्र का जो पर्वत है आपका बहुत ज्यादा उठ गया है और बृहस्पति का पर्वत सामान्य अवस्था में आ गया है। जब ये बहुत ज्यादा उठता है, ये सामान्य रहता है, तो ये मानसिक परेशानियों को जन्म देता है। व्यक्ति का जीवन संकटों और कठिनाइयों के बीच गुजारता है। लाख प्रयास करने पर सारे साधन होने के बावजूद भी जो चरम सुख का भोग है, जो सुख है, उसमें ये पूरी तरह से कमी करता है। सब कुछ ठीक हो, हो सकता है आपका स्वास्थ्य गड़बड़ हो जाए, आपका सब कुछ ठीक है, स्वास्थ्य भी ठीक है, आपके रिश्ते भी ठीक है, लेकिन आर्थिक स्थिति खराब हो जाए। कहीं ना कहीं ये सुख से वंचित करता है व्यक्ति को, ठीक है ना। तो शुक्र आपका कहीं ना कहीं यहाँ पे खराब दिखाई दे रहा है, इसको ठीक जरूर करना होगा। निम्न मंगल और उच्च मंगल की हमने पहले ही बात कर ली है। बृहस्पति आपका शनि की तरफ देख रहा है, हल्के फुल्के परिवार को लेके भी चिंताएँ अभी थोड़ी सी बनी हुई दिखाई दे रही है, लेकिन आगे चलकर बृहस्पति के अच्छे परिणाम मिलेंगे। शनि आपका लगभग ठीक है, बहुत ज़्यादा खराब नहीं है, लेकिन सूर्य और बुध इन दोनों को मैंने देख लिया है, पूरी तरह से विश्लेषण करके भेज दिया है, और थोड़ा सा ये जो है उभर रहा है, ठीक है ना, और ये बैठ रहा है, तो हरी सब्जी, हरे फल, हरी दालों का सेवन जरूर करें। इसके बारे में मैं पहले ही बोल चुका हूँ। यहाँ पे ये स्पष्ट कह रहा है अभी थोड़ा सा संघर्ष भी है, और खासकर 56 ईयर तक सत्तावनवें वर्ष से चीज़ें थोड़ा सामान्य हो रही, हो सके बहुत अच्छा सामान्य हो जाए जैसी स्थितियां दिखाई दे रही हैं, लेकिन तब तक थोड़ा संघर्ष और चिंताएं भी यहाँ पे दिख रही है। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का विस्तृत विश्लेषण करके आपको भेज रहा हूँ, साथ में उपाय भी विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूँ। आप करने की कोशिश करें, निश्चित ही आपको सफलता मिलेगी। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।